हाय फ्रेंड्स, सो आज हमारा जो टॉपिक है वो है future ऑफ the SEO. अब तक के जो हम लोग SEO कर रहे थे वो बिल्कुल traditional के तरीके से कर रहे थे और डेफिनेटली हम लोग देख रहे थे कि रिजल्ट्स भी हमें मिल रहे हैं, बट कहीं ना कहीं अब AI टेक्नोलॉजी के आने से ये traditional सर्चेज कहीं ऐसा ना हो कि ये AI, AI SEO में कन्वर्ट हो जाए। सो फ्रेंड, आज का जो हमने टॉपिक्स चूज किए हैं ये इस बेस पे किए कि जो लोग ऑलरेडी जो काफ़ी समय से इस फील्ड में इनरोल्ड है उनके लिए ये प्रॉब्लम ना आ जाए, क्योंकि जो लोग ऑर्गेनिकली वर्क कर रहे हैं कहीं ना कहीं अगर ये टेक्नोलॉजी आ जाती है तो डेफिनेटली दोनों को मिक्सअप करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है और ये डेफिनेटली कॉम्प्लेक्स भी हो जाते हैं कि क्या यूज़ करें, traditional SEO ऑर्गेनिकली यूज़ करें या हम AI SEO को यूज़ करें। अभी तक तो गूगल ने यह भी कहा है कि गूगल की जो सर्चेज है वो डिपेंड्स ऑन किस पे करती है, तो हम AI टेक्नोलॉजी को नहीं मानते हैं और हम AI टेक्नोलॉजी के बिना जो आप ऑर्गेनिकली वर्क कर रहे थे वही आप करते रहो। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लोग ना इस टेक्नोलॉजी को भी यूज़ करते हुए बहुत लोगों ने रैंक भी अचीव की है। सो फ्रेंड, मेरा सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि अगर ये सिस्टम आ जाती है तो हमें कहाँ पे प्रिकॉशन देने की ज़रूरत है, कहाँ पे हमें सेफ गेम खेलने की ज़रूरत है, कहाँ हम AI टेक्नोलॉजी को इन्वॉल्व कर सकते हैं। सो हमारा जो डिस्कशन है आज हम इसी बारे में बात करने जा रहे हैं। सो फ्रेंड, सबसे पहले एक स्टैटिस्टिक्स अगर बात कर ले तो ज़्यादा बेटर होगा। सो मैं चाहता हूँ कि आप traditional को और AI जो इंटीग्रेट हुई है, अगर AI इंटीग्रेट हुई है तो इसमें लोगों का क्या इम्पैक्ट पड़ा है मार्केट में, वो आप देखो। यहाँ पे growth of the AI driven SEO tools, यानी कि 2025 तक 70% business adopted by the AI powered SEO tools. ये ले लेगा, ये जगह ले लेगी, ये एच आर ई एफ जो इस तरीके के टूल्स है, सेमरस, इन लोगों ने भी कहीं ना कहीं AI टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए भी अपने में इन्हांसमेंट लाई है। सो हमें ये देखना पड़ेगा कि 70% ऑफ द बिजनेसेस जो ये हो रहे हैं वो डेफिनेटली उसी की वजह से हो रहे हैं, उसी टूल्स की वजह से। और lots of the tools in the available in the market right now, जैसे SEO, AI और भी है। तो मतलब इस तरीके के लोग जो टूल्स यूज कर रहे हैं वो कितना इम्पैक्ट कर रहा है, आप देख लो रिजल्ट्स बता रही है 70%। सर्च रैंकिंग्स पे फ्रेंड्स ये कह रहे हैं कि 30% इंक्रीज करेगा search engine organic search result. आपको बस थोड़ा सा स्मार्ट वे में आप वर्क करो ना कि ह्यूमन से रिलेटेड और AI टेक्नोलॉजी को अगर आप इंटीग्रेट कर देते हो तो I think कि we can get rank, right. Personalization effectiveness भी बहुत ज़्यादा आई है, 50% इंप्रूवमेंट हुए user satisfaction and engagement matrix में। देखिए टेक्नोलॉजी चेंज होती है और हमें डेफिनेटली हम उसी टेक्नोलॉजी के साथ चलना होगा जो गूगल के टर्म्स एंड कंडीशंस फॉलो करती हैं। जो वो कहते हैं कि आप इस टेक्नोलॉजी पे वर्क करो तो डेफिनेटली हमें इसी टेक्नोलॉजी पे वर्क करना होगा। कॉस्ट सेविंग, लोग कह रहे हैं कि आखिर में कॉस्ट सेविंग भी हो रही है, अब वो 40% बहुत बड़ी होती है। कोई अगर हंड्रेड सौ रुपये में अगर मैं कहूँ कि फोर्टी रुपीज़ बच जाते हैं तो मेरे लिए तो फ़ायदा ही है ना बिजनेस के लिए। सो डेफिनेटली कहीं ना कहीं इसकी भी इन्वॉल्वमेंट आई है कि कॉस्टिंग आपकी कम हो गई है। content पे आप बहुत ज़्यादा खर्च करते थे, आपके पास टीम होती थी, आपने उस कॉस्ट को भी बचा लिया और 10 जो content राइटर थे उसके जगह आपने 3-4 रखे, तो वो कॉस्ट तो सेविंग हुई ना। User preferences, AI enhance searches, यानी 80% satisfaction with the AI driven personalised search experience पे लोग बिलीव कर रहे हैं और ये बहुत बड़ी डेटा है 80%। चैलेंजेस, चैलेंजेस तो एवरी टाइम्स आते हैं, हमें एल्गोरिदम को चेंजिंग आती है तो डेफिनेटली गूगल की तरफ से यार आपकी रैंक ड्रॉप हो गई है, आपने ये चीज़ें नहीं की, आपने वो किया, कितने लोग फेडअप हो जाते हैं ऐसे कंडीशंस में। तो डेफिनेटली चैलेंजिंग भी आई है और 45% of the business currently investing in the AI technology. Competitive advantage, so 25% increase in the market share among the business embracing AI technology for the search optimization. लोग यूज कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसमें भी कॉम्पिटिशन्स की बात आती है, स्ट्रेटेजीज की बात आती है, तो वहाँ पे आपको 25% की जो इंक्रीज है मार्केट में वो वैल्यू पता चलती है जब आप यूज करते हो। इंडस्ट्री एडॉप्शन रेट्स भी लोग डेफिनेटली एडॉप्ट कर रहे हैं। 60% ऑफ द कंपनीज कहते हैं यार चलो वर्क करते हैं, पर रियल तरीके से करेंगे, ऐसे करेंगे कि उनको लगे भी नहीं सर्च इंजिन को कि मैंने पूरी तरह से AI टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए अपनी साइट की प्रमोट की है। So these are the challenges, और जो हम बता रहे हैं चैलेंजेस की, और जो हम बता रहे हैं कि लोग जिस तरीके से मार्केट ग्रो हो रही है AI टेक्नोलॉजी को लेते हुए, वो डेटा इसी पे डिपेंड करती है। ह्यूमन AI से अब आप देखो 70% ऑफ द प्रोफेशनल भी एक्सपेक्ट करते हैं कि यार चलो ह्यूमन AI कोलैबोरेशन कर ले तो डेफिनेटली हम we can get a better results. Future investment trend अगर आप कहो तो देख लो फाइव बिलियन डॉलर की एनुअली जो स्टैटिस्टिक्स बता रही है मार्केट की, वो बता रहे हैं कि ये इंक्रीज होने वाली है। क्या लगता है फ्रेंड्स ये डेटा देखने से कि आपको कहीं ना कहीं AI की टेक्नोलॉजी को ग्रैब करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, राइट। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि जब आपको सबको पता है SEO मैंने देखिए ये डेटा इसलिए बना दिया कि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, मेरे स्क्रीन पूरी तरह से विजिबल है और आप देख लो ये आप यहाँ पे देख सकते हो, पढ़ सकते हो, स्टॉप करके पढ़ सकते हो, तो डेफिनेटली आपको भी लगा। किसी को डॉक्यूमेंट्स ये चाहिए तो आप मेरे को कमेंट्स कर देंगे, तो मैं यस comment के साथ फ्रेंड्स मैं ये आपको बताऊंगा कि अगर आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो अपना ईमेल आप मेरे फ़ोन नंबर पे आप प्राइवेटली भेज सकते हैं। सो मैं उस ईमेल के थ्रू या मैं व्हाट्सएप के थ्रू आपको ये डॉक्यूमेंट्स भेज सकता हूँ। सबको पता अब है कि डिफाइन SEO एंड AI बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप देख लो यहाँ पे क्या-क्या अब traditional SEO प्रैक्टिसेस और AI पावर टेक्निक्स में क्या-क्या न्यू टेक्नोलॉजी आ गई। पहले हम क्या करते थे, keyword research, on page optimization, content creation, link building, right. अब क्या कर सकते हैं, AI पावर के आने से नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, Machine learning algorithms, voice search optimization, predictive analysis. तो these are the four terms जो हमने जो डेटा निकल के सामने आ रही है, जो मैंने एनालिसिस की है, मैं उसी एनालिसिस की बेस पे ये बता रहा हूँ कि अगर मैं दोनों को इंटीग्रेट करता हूँ तो देख लो आपके पास ये पर्टिकुलर पूरी डिटेल्स, डिटेल्स आ जाती है जिसको आप यूज करते हुए अच्छी साइट की प्रमोट कर सकते हो। अब सिम्टम्स एंड साइन की बात करते हैं। traditional SEO चैलेंजेस और इसके आने से क्या क्या हुआ। Keyword saturation, okay, over use of the keyword leading keyword stuffing, वो चीज़ें हट जाएंगी। Limited personalization, manual optimization, static algorithm, मतलब कि अब हमें डिपेंडेंसी ये नहीं सोचने कि यार ये एल्गोरिदम चेंज होंगे, हमारी साइटें ऐसी प्रॉब्लम में फंसेगी, ये हम पहले करते थे। अब अगर AI ड्राइवन को मैं ऐड कर देता तो इन्हांस्ड आपकी हो जाती है यूजर एक्सपीरियंस, डायनेमिक एडेप्टेबिलिटी हो जाती है, आपके यूजर बिहेवियर एंड प्रेफरेंसेस चेंज हो जाते हैं, इंप्रूव नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग आपको समझ में आ जाती है, जिसकी कीवर्ड्स यूज करते हुए content में आप यूज कर सकते हो। प्रेडिक्टिव इंसाइट्स, आपको ट्रेंड्स जितने भी आते हैं उन टेक्नोलॉजी को भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, देख सकते हो, अपने साइट में पब्लिश कर सकते हो, राइट। तो दीज आर द फैक्टर्स जो यहाँ पे traditional SEO की बात कर रहे हैं और जो AI टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, राइट। अब कॉजेज एंड रिस्क फैक्टर्स क्या आएंगे? एल्गोरिदम अपडेट्स आपको हमेशा परेशान करती थी, राइट। कॉम्पिटिटर स्ट्रेटेजी, यार कितने लोग टूल्स यूज कर पाते हैं? मैं तो कहता हूँ minimum ten to twelve percent peoples are using the tools, क्योंकि कॉस्टली थे काफ़ी टूल्स। अब आगे क्या है कि अब आप समझो कि जो टूल्स अब आज की डेट में अवेलेबिलिटी हो रही है, एवरीवन हैंडल कर सकते हैं, कंपनी उसे यूज कर सकती है क्योंकि वो काफ़ी चीप में आ रही है। अराउंड टेन डॉलर, अराउंड फिफ्टीन डॉलर में आपको पर मंथ की सब्सक्रिप्शंस मिल जाते हैं। लैक ऑफ यूजर कॉन्टेक्स्ट आप यूज करते थे, टेक्निकल लिमिटेशंस थे, राइट। अब रिस्क फैक्टर इसमें क्या क्या है? डेटा प्राइवेसी कंसर्न, डेफिनेटली ये तो होना ही था। Algorithm bias, technical complexity, dependency on the AI system. देखिए ये मैं बताना मुझे ज़रूरी है कि क्या रिस्क फैक्टर हैं क्या नहीं है, क्योंकि हर चीज़ों की ना प्रॉस एंड कॉन्स होती हैं, कुछ पॉजिटिव होती है कुछ निगेटिव होती है। सो हमें उन फैक्टर्स को भी कंसीडर करना चाहिए और that's why I use the data for you कि आपको इन चीज़ों को भी, फैक्टर्स को भी समझना पड़ेगा। सो आप समझते हो कि आने वाला जो future होंगी SEO की, वो बहुत ही ज़्यादा आपका मतलब कि इन्हेंस होने वाली है। आप समझ सकते हो कि अगर आपने तरीके से इसको यूज कर दी ना तो never you will get a lose any ranking. अब इसके डायग्नोसिस एंड टेस्ट क्या है? traditional में पता है keywords ranking analysis, accessing website rank for the target keywords, target and engagement matrices, backlink profile assessment का content परफॉर्मेंस रिव्यू। सो आप जो आप करते हो इवैल्यूएशंस, उसमें आपको डेफिनेटली है कि ट्रैफिक के बिना आपको रिजल्ट्स नहीं मिलना है। कीवर्ड अगर आपने तरीके से टारगेट नहीं की, आपने वो चीज़ें निकाली नहीं जो यूजर सर्च करते हैं तो उसमें इश्यूज आ सकती है। बैकलिंक को आपने सही तरीके से बनाया नहीं तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है। content को आपने तरीके से की नहीं तो वहाँ पे इश्यूज आ जाते हैं।
अब इसकी परफॉर्मेंस मैट्रिक्स देखिए, personalisation, effectiveness, satisfaction matrix, predictive performance analysis, data privacy compliance. So these are the factor जो हमें यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि हम कहाँ कहाँ पे डायग्नोसिस एंड टेस्ट कर सकते हैं और कितना बेटर, अ, रिजल्ट्स ऑब्जर्व कर सकते हैं। फिर अभी थोड़ा सा इसको थोड़ा सा ब्रेक करते हैं और मैं थोड़ा सा एक डेटा दिखाता हूँ। अभी मैंने गूगल में सर्च किया व्हाट इज SEO, तो इसने क्या किया कि मुझे AI से निकली हुई ये डेटा दे दी। बट ये डेटा आई कहाँ से, सबसे बड़ी बात है। ये तो मैं भी मान रहा हूँ कि मशीन लिख रहा है, ये मशीन की वजह से वो जो इनकी जो एल्गोरिदम उस बेस पे उन्होंने ये डेटा आ गया, जनरेटिव डेटा। अब इसमें आप देखो दो तीन साइटें आ रही है, search engine land, SEMrush, digital marketing, ये भी तो अपने यूज कर रहे हैं ना content, राइट। ये content भी यूज कर रहे हैं। मैं किसी भी साइट को अगर यहाँ पे कॉपी करके ये ओपन करता हूँ तो ये कहता है कि यहाँ से इसने ये डेटा को उठाया, व्हाट इज SEO, जो डेटा इसको मिला, राइट। अब द थिंग्स आर कि इन्होंने जो डेटा यूज किया ये डेफिनेटली ह्यूमन जनरेटेड content है, राइट। अब ह्यूमन जनरेटेड content को ही इसने दिया कि जो बेटर डेटा, जो बेटर तरीके से content को क्रिएशन की, जिन्होंने बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग बनाया कि हाँ एक ये जो लेमैन होते हैं जिनको सिखाना है उनको सीखनी है, तो उस तरीके के साइट आप देखो जो उसको high priority high authority site है कह सकते हैं, तो उनकी डेटा यहाँ पे आ रही है। सो आप समझ लो कि इस तरीके के डेटा को यूज़ करते हुए गूगल ने इन लोगों को यहाँ पे AI में रैंक दी है। और even not in the even here, और ये सारे यहाँ पे भी सर्च इंजन लैंड और digital marketing इंस्टीट्यूट यहाँ पे भी दिख रही है। तो टू टाइम्स दिखाना ये थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा ये लगा कि अगर आप यहाँ पे दिखा रहे हो तो इनको यहीं दिखाओ ना, यहाँ से हटा दो ताकि और लोगों को यहाँ पे रास्ता क्लियर मिले। ये मेरी एक थोड़ा सा एनालिसिस थी जो मैं सोचता हूँ कि वो तीन जो साइट आप ऊपर दिखा रहे हो वो चीज़ें आप देखो यहाँ से गूगल एड्स हट गए, बहुत चीज़ें यहाँ पे थी आती थी, एफ ए क्यू नहीं आ रहे वहाँ पे, पीपल फॉर आस्क यहाँ पे देखिए ये आ रही है। सो मैं ये कहता हूँ कि अगर आपने कुछ डेटा आपको देना है तो आप डबल डेटा को, एक डेटा आप ऊपर भी दिखा रहे हो नीचे भी, तो मैं गूगल से यही कंसीडर करता हूँ कि वो इन डेटा को यहाँ से हटा दे जो आप ऊपर में दिखा रहे हो, ताकि तीन लोगों की और स्पेस ओपन हो और वो तीन वेबसाइट वैसी नई साइटें आए जो रियल में अच्छी SEO कर रहे हैं या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट। अब चलते हैं फ्रेंड्स डेटा पे। अभी आप तक आपने देख लिया कि मैंने आपको पता चल गया कि क्या क्या करना है। ट्रीटमेंट ऑप्शंस में content optimization, technical, link building, algorithm adaptations, ये तो सबको पता है कि इसको कंट्रोल करके रखना है। AI को कैसे यूज कर सकते हैं, content जनरेट करके आप अपने तरीके से उसे मॉडर्नाइज, अपने तरीके से ह्यूमन जनरेटेड बनाए। ऑटोमेटेड ऑप्टिमाइजेशन टूल्स को यूज करते हुए देखें कि और क्या क्या इशूज है उसको सही करें। प्रिडिक्टिव SEO एनालिसिस की कहाँ पे जाने वाली है, क्या आने वाली है, किस तरीके के content हम प्रोवाइड कर सकते हैं, क्या हम लिख सकते हैं, तो वहाँ पे आप इसकी एनालिसिस कर सकते हो। और डेफिनेटली वॉइस सर्च ऑप्टिमाइजेशन आज की जो क्रेज बनती जा रही है लोगों में, मैंने भी देखा है जब मैं भी कहीं पे सफ़र पे होता हूँ तो लोग डेफिनेटली वहाँ पे सीधे बोलते हैं स्पीक इन द गूगल, और वो डेफिनेटली वहाँ पे उसकी रिप्लाई जाती है। कोई long term type of the keywords या सेंटेंस कोई यूज नहीं कर सकता है, मतलब कि यूज टाइप नहीं कर सकता है उतना लंबा, वो डेफिनेटली उन्हें स्पीक की और उनको रिस्पॉन्स वहाँ पे मिल गया। अब फ्रेंड्स ये जो डेटा मैंने आपको बना के यहाँ पे दिया हूँ, इसको आप डेफिनेटली तरीके से अगर आप यूज़ करते हो ना तो डेफिनेटली आपकी SEO में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, future भी आपका ब्रॉड ब्राइट होगा और डेफिनेटली आप बहुत चीज़ें भी यहाँ पे सीख सकते हो। मैंने और भी चीज़ यहाँ पे इंक्लूड किए प्रोएक्टिव traditional SEO प्रैक्टिस में। डेफिनेटली देखिए लर्निंग तो इंपॉर्टेंट है, update, right, diversification of the strategy, every times you need to change the technology. जब चेंज हो रही तो आपको भी अपने उसके अकॉर्डिंग चेंज करने पड़ेंगे। User centric approach, ethical link building. Link building को आप इस तरीके से हाई क्वालिटी बनाने की कोशिश करो कि लोगों की नीड हो, आप अपने content ही रेडी ऐसे करो कि लोग आपसे बैक लिंक लें। अब AI के आने से क्या हुआ, ethical AI usage, transparency and accountability, continuous innovation, human oversight and intervention. So these are the balance करने के लिए अगर आप AI टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए अपनी प्रमोशन ऑर्गेनिक SEO करते हो तो आपकी अप्रोच, आपकी जो थिंकिंग, आपकी जो स्ट्रैटेजी है वो डेफिनेटली इम्प्लीमेंटेड होंगे, राइट। फिर एक सबसे बड़ी बात है कि अगर कभी ना कभी ऐसा हो जाए सिचुएशन कि AI ने पूरी तरीके से traditional SEO को, ऑर्गेनिक SEO को अगर ओवरटेक कर देता, तब मार्केट में क्या होगी, तो थोड़ी सी इसमें इंक्रीज ऑटोमेशंस हो जाएंगे डेफिनेटली, वो तो होना ही था, कोई भी नहीं जाएगा वैसे, बिल्कुल ऐसे कंट्रोल सी कंट्रोल भी जो अपने इंफॉर्मेशंस को बेटर बनाएगा उसी के रिजल्ट्स यहाँ पे आएंगे। इनहांस पर्सनलाइजेशन, क्या link building खत्म हो जाएगी? होप सो, हो सकती है कि वो भी चीज़ें खत्म हो जाए। ऐसे भी गूगल कह रहा है कि no link back link building आपकी ज़रूरत नहीं है, बट कहने करने मैं अगर साइट बना के छोड़ देता हूँ तो क्या रैंक आ जाएंगे? नहीं आएंगे। कुछ ना कुछ साइट में एक्टिविटी करते रहने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ आपको ओवर प्रमोशन यानी कि आपको offpage एक्टिविटी करती रहनी पड़ेंगी जो बेस्ट हो आपके लिए। Shift in optimization strategy, enhanced personalization, algorithm evolution भी हो जाएंगे, impact and SEO on SEO professionals, new opportunity and the challenges. तो देखिए चैलेंजेस पहले भी थे और अब भी है। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि जब भी आप ये ओवरटेक होगी तो वो आएगी मार्केट कब पता नहीं है, बट अभी मुझे क्या लग रहा है जो फाइनल आउटकम्स जो मैं निकाल के यहाँ पे बैठा हूँ कंक्लूजन्स, वो मैं सोच कि आप you need to be also use in the AI technology for the future SEO. आपको बिल्कुल डिपेंडेंसी नहीं रखनी है, आपको आइडियाज़ देने हैं, content क्रिएट करें और content को अपने अकॉर्डिंग या content राइटर का हेल्प लेके उसे ह्यूमन नेचर में प्रेजेंट करें, तो definitely you can get a better result. For the link building मैं ये कहूँगा आप link building कर रहे हो, करते रहो, बट link building की भी एक अपने तरीके होते हैं। High quality backlink, high quality content आप बनाओगे तो आपके साइट से ही तो लिंक करेंगे ना, वो क्या है, link building ही तो है ना।
मैं कहूँ कि अगर यार मेरे को digital marketing इंस्टीट्यूट या सर्च इंजन लाइन में करने हैं तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा वहाँ तक पहुँचने में, सिक्स सेवन एट मंथ्स या एक साल भी लग सकते हैं। बट आपको कोशिश करती रहनी है अच्छे content बनाने की और डेफिनेटली स्ट्रेटेजी पे आप वर्क करते हो तो डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी future में। और मेरा पर्पस भी यही था कि लोगों को अवेयर करना कि AI टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए how to promote your the website. So दोनों कॉम्बिनेशंस लेके आप चलो, कोई ये निगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, बट तरीके से। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो डेफिनेटली आप मेरे वीडियोज़ को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और तब तक के लिए गुड डे फॉर ऑल।